हेलो दोस्तों, आज आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे बहुत ही बेहतरीन एक टॉपिक के बारे में। स्क्रीन पे आप देख रहे हैं एक कमर्शियल बिल्डिंग प्रोजेक्ट का बेसमेंट। ओके, एक आज जो डिस्कस करेंगे ये कमर्शियल बिल्डिंग प्रोजेक्ट है जिसका मैं एक सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ। ये है उस सीरीज का फर्स्ट वीडियो। यहाँ पे आप सीख पाएंगे कि एक कमर्शियल बिल्डिंग बनाएंगे तो उसमें क्या-क्या दिया जाता है, क्या-क्या टॉपिक इसमें रखा जाता है, सब कुछ बारीकी से पॉइंट लेके आप लोगों को बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए। वीडियो थोड़ा छोटा बनाऊंगा, लंबा ज़्यादा नहीं बनाऊंगा क्योंकि आप लोगों का टाइम भी बहुत मायने रखता है मेरे। तो वीडियो को छोटा-छोटा करके हम लोग एक सीरीज़ में उसको कन्वर्ट करेंगे। लगभग दस ठो यहाँ पे वीडियो बनने वाला है, तो आप वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिए एंड पूरा सीरीज़ देखेंगे तो एक कमर्शियल बिल्डिंग प्रोजेक्ट में क्या-क्या चीज़ ज़रूरी है एंड कैसे इसको किया जाता है, कैसे एग्जीक्यूट करते हैं, सारा डिटेल्स यहाँ पे आपको सीखने को मिलेगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रणब चौधरी, Civil Pathshala में सभी को स्वागत है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आप देख रहे हैं ये जो बिल्डिंग प्रोजेक्ट है इसका बिल्टअप एरिया आप देख रहे हैं 35.5 मीटर बाई यहाँ पे आपको मिलेगा 22.5 मीटर। इसका अगर मैं एरिया कैलकुलेट करूंगा तो 35.5 बाई 22.5 हो गया अप्रॉक्स 800 स्क्वायर मीटर। ओके, 800 स्क्वायर मीटर में एक हम लोग कमर्शियल बिल्डिंग प्रोजेक्ट बनाएंगे जो कि है एक होटल का मोटेल। इसका जो रेस्टोरेंट है ये आप पब्लिक जो पीपल है, पब्लिक जो आपका गेस्ट है उस उनके लिए भी ये रेस्टोरेंट यूज़ हो सकता है। तो बहुत ही बेहतरीन एक टॉपिक लेके आए हैं, बहुत ही बेहतरीन एक सोच मेरे हिसाब से आप लोगों के लिए लेके आए हैं। तो आप इसको प्यार दीजिए, आपका सपोर्ट दीजिए एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देख सकते हैं इसका जो मेन एंट्री एंड एग्जिट के बारे में हम लोग बात करेंगे। जो एंट्री पॉइंट है यहाँ पे दो ठो रखा गया है, देख सकते हैं एंट्री पॉइंट कुछ इस तरीके का यहाँ पे होने वाला है। आप अभी आपके मन में एक सोच अभी विचार आ रहा है कि आप एक प्लान को देखने के बाद आपको लग रहा है कि एंट्री शायद इसी जगह पे होगा, ये पोर्शन एंट्री होगा, लेकिन नहीं, आपका एंट्री पॉइंट है ये फ्रंट पोर्शन है, ये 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 आपका बैक पोर्शन हो गया। ओके, तो आप वीडियो को एंड तक देखते रहिए, बहुत ही ट्विस्ट लाने वाले हैं, एक सुंदर सा प्लान आप लोगों के लिए लेके आए हैं। तो फर्स्ट जो एंट्री होगा यहाँ पे, ये जो एंट्री है ये गेस्ट के लिए बेसिकली एंट्री है, गेस्ट के लिए, गेस्ट का पार्किंग के लिए, माने गेस्ट का जितना गाड़ी है वो सब ये बेसमेंट में पार्क होगा। तो फ्रंट से जो एंट्री है ये होगा। ओके, एंड बैक से जो एंट्री है, बैक से हम लोग एंट्री इतना बड़ा क्यों रखे हैं, क्योंकि देख सकते हैं इतना बड़ा होटल है तो इसका अगर एंट्री पोर्शन नहीं रखेंगे बिग साइज का तो दिक्कत आ सकता है। क्योंकि मैं आपको बता दूं, इसका जो होटल में बहुत सारा सामान लगता है, किचन का सामान लगता है, होटल एक एक रूम का सामान लगता है, फिर भी बैंक्वेट एरिया है, बहुत सारा एरिया में आपको चीज़ें डालना पड़ता है। तो वो सब चीज़ कैसे आएगा? फ्रंट से तो नहीं आ सकता, क्योंकि फ्रंट में तो आपका गेस्ट रहेगा, फ्रंट से आएगा तो उसको देखने में तो एकदम अच्छा नहीं लगेगा, इसीलिए हम लोग बैक से एंट्री देते हैं। तो यहाँ पे भी बैक से एंट्री दिए हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप डिलीवरी ट्रक जो आएगा यहाँ से आपको एंट्री करेगा, देन यहाँ पे खड़ा होके यहाँ से यहाँ पे ले लेगा, यहाँ से आपको क्या बोलते हैं उसको, एंट्री करते एंट्री करके यहाँ से लेके सारा सामान ऊपर चला जाएगा। ये जो पॉइंट, ये जो आपका स्टीयर देख रहा है, ये स्टीयर बेसिकली यूज़ होगा आपका ये सब सामान लाने और आने में, ठीक है। एंड इसके बाद देख सकते हैं यहाँ से एंट्री होके ये जो कार पार्किंग यहाँ पे हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, देन यहाँ से एग्जिट हो जाएगा, ठीक है। एग्जिट पॉइंट देख सकते हैं यहाँ पे 6.4 मीटर दिया गया है, एंट्री पॉइंट भी 6.4 मीटर दिया गया है, ओके। इसके बाद हम लोग बात करेंगे कि इसका जो मेन ग्राउंड बेसमेंट से हम लोग अगर फर्स्ट फ्लोर में जाएंगे तो कैसे जाएंगे, ग्राउंड फ्लोर में जाएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे स्टेयर प्रोवाइड किया गया है फ्रेंड्स। स्टेयर जो पोर्शन है डबल एल शेप स्टेयर यहाँ पे दिया गया है, बीच में आपको देख सकते हैं यहाँ पे लिफ्ट भी एक प्रोवाइड किया गया है, ओके। तो बेसमेंट का जो आने जाने का ग्राउंड फ्लोर से वो तो दिक्कत नहीं है, एंड यहाँ से भी आप आने आ जा सकते हैं। ये बेसिकली आपका फायर एग्जिट है, यहाँ से फायर एग्जिट भी कर सकते हैं एंड लॉन्ड्री, इसके बाद किचन का जितना सारा सामान है यहाँ से हम लोग लेके जाएंगे, ओके। एंड देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे लॉन्ड्री दिया गया है, बिग साइज का एक लॉन्ड्री यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। मैं इसका डायमेंशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। ये जो इसका डायमेंशन आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके का यहाँ पे लेंथ आपको मिलेगा seven metre by width five point seven metre, okay. तो बहुत ही बढ़िया साइज का है। यहाँ पे लॉन्ड्री में क्या क्या चीज़ आता है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा धीरे धीरे। एंड इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे staff area including dining, locker, toilet. तो बेसिकली आपके होटल में या आपके क्लाइंट के होटल में जितना सारा डाइनिंग मतलब लॉकर स्टाफ होगा, जितना सारा स्टाफ होगा उसके लिए लॉकर भी रहता है, उसके लिए टॉयलेट भी होता है एंड उसके लिए डाइनिंग एरिया भी रहता है। डाइनिंग एरिया फिलहाल हम लोग ग्राउंड फ्लोर में कर सकते हैं, डाइनिंग एरिया उतना मायने नहीं रखता है, लेकिन लॉकर एंड टॉयलेट ये दो बहुत ही मेन टॉपिक है जो कि स्टाफ के लिए है। तो यहाँ पे हम लोग प्रोवाइड कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा एरिया है यहाँ पे। बैक साइड में हम लोग यहाँ पे कर देंगे टॉयलेट एंड लॉकर हम लोग यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं, वो मैं बारीकी से आप लोगों को अच्छे से समझाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे लॉन्ड्री हो गया, स्टाफ एरिया, डाइनिंग एरिया हो गया, ठीक है। अभी आप देख सकते हैं, सपोज आप यहाँ पे एंट्री करेंगे, यहाँ पे एंट्री करने से, यहाँ से तो बैक साइड से एंट्री करने से बहुत आपको घूमना पड़ेगा। आप मान लीजिए यहाँ पे कोई गेस्ट गाड़ी पार्क करने आएंगे तो फिर इनको यहाँ से घूम के जाना पड़ेगा, तो बहुत दूर पड़ेगा। तो यहाँ से भी ये जो एंट्री पॉइंट है यहाँ से देख सकते हैं चार फीट का यहाँ पे डोर दिया गया है। यहाँ से एंट्री करेंगे तो यहाँ पे डायरेक्ट स्टेयर भी मिल जाएगा, लिफ्ट भी आपको मिल सकता है। ओके, देख सकते हैं कैसा लग रहा है, आप मुझे ज़रूर बता सकते हैं। आपको कुछ आइडिया आ रहा होगा तो ज़रूर बताइए, कुछ क्वेश्चन रहा होगा तो ज़रूर बताइए। सारा डिटेल्स मैं आप लोगों को देने का कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज के लिए इतना ही। ये बेसमेंट मैं समझाया, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको ग्राउंड फ्लोर समझाऊंगा। ठीक है, ग्राउंड फ्लोर के बाद first floor, second floor, then उसके बाद Front Elevation, धीरे धीरे सारा डिटेल्स मैं आप लोगों को शेयर करूंगा। तो कैसा लगा वीडियो, ये सीरीज़ कैसा लगा, आपको पसंद आया होगा तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए एंड ऐसे ही प्यार देते रहिए फ्रेंड्स। आज के लिए इतना ही friends, thank you very much.